Hello friends, welcome to focus study. आज है 28 मई 2020 और आज हम डिस्कस करेंगे 28 मई का द हिंदू न्यूज़पेपर। अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल पे आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और जब भी सब्सक्राइब करें बेल बटन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियोस के रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कल के पूछे गए क्वेश्चन के आंसर। तो कल का पहला क्वेश्चन था, राजीव गांधी न्याय योजना किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रिसेंटली लॉन्च की गई? महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान। तो इसका सही आंसर है बी, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने ये स्कीम लॉन्च की है। सेकंड क्वेश्चन था, रिसेंटली रीस्टार्ट प्रोग्राम किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा एमएसएमई सेक्टर को सपोर्ट पहुंचाने के लिए स्टार्ट किया गया? केरला, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और हरियाणा। तो इसका आंसर है बी, आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश ने रीस्टार्ट प्रोग्राम एमएसएमई सेक्टर के लिए स्टार्ट किया है। तो ये थे कल के क्वेश्चंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की पहली न्यूज़ से। आज की फर्स्ट न्यूज़ है, now Trump offers to mediate between India and China. USA के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से इंडिया के मैटर में मीडिएट करने की बात कही है। और पहले इन्होंने बात की थी पाकिस्तान के साथ इंडिया की मीडिएशन में, उस समय इंडिया ने बिल्कुल ही क्लियरली मना कर दिया था। और इस बार जो चाइना के साथ इंडिया का फेस ऑफ चल रहा है बॉर्डर एरियाज में पिछले कुछ दिनों में, तो उसमें इंडिया और चाइना दोनों से मीडिएशन की बात डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा कही गई है। ये जो ऑफर है ये एक सरप्राइज माना जा रहा है, because ये जो फेस ऑफ की कंडीशन में चाइना का अभी जो रुख है वो थोड़ा स्टेबल और कंट्रोलेबल देखा गया। यहाँ पर चार लोकेशंस की बात की गई है। इन्हीं लोकेशंस पे पिछले दिनों में चाइना की तरफ से जो एग्रेशन है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिला। ये चार लोकेशन इंपॉर्टेंट है। पहली लोकेशन है पेगोंग सो लेक, दूसरी लोकेशन है डेमचौक, तीसरी है गैलवान वैली। ये तीन लोकेशन है लद्दाख में, पेगोंग सो लेक, डेमचौक, गालवान वैली ये लद्दाख में है, और एक लोकेशन है नाकुला पास जो कि जो कि सिक्किम में स्थित है। तो ये चार लोकेशन इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर पीएलए के जो सोल्जर्स हैं उन्होंने इंडियन आर्मी के जवान के द्वारा जो पेट्रोल पेट्रोलिंग की एक्टिविटी की जाती थी उनको रोका, ऐसे बयान आए थे। और यहाँ पर इन्हीं चारों लोकेशन पे जो चाइना के द्वारा टेंट और ट्रेंचेस बनाई गई। तो ये चार लोकेशन इंपॉर्टेंट है इस पर्टिकुलर फेस ऑफ को देखते हुए। इसके अलावा यूएसए और चाइना की अगर हम बात करें तो उनके बीच आपस में ही बहुत ज़्यादा टेंशन का माहौल चल रहा है। यूएसए की जो ट्रेड रिलेशन है वहाँ पर चाइना के साथ ट्रेड वॉर की कंडीशन बनी हुई है। यूएसए और चाइना के बीच जो Covid19 को लेकर अगर हम बात करेंगे तो यूएसए हमेशा से चाइना को ब्लेम करता रहा है Covid19 के लिए, और इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को छुपाने के लिए भी यूएसए प्रेसिडेंट ने बार बार चाइना को ब्लेम किया है। तो ऑलरेडी यूएसए चाइना के रिलेशन काफ़ी ख़राब है, ऐसे में किस तरह से वो इंडिया और चाइना के बीच मीडिएशन करवा पाएंगे। और हांगकांग के इशू पे भी यूएसए और चाइना की आपस में अच्छी खासी बनी हुई है। तो ये जो पूरा मुद्दा है इसमें इंडिया और चाइना के द्वारा आपस में ही इस मुद्दे को सुलझाया जाना चाहिए, ऐसा दोनों कंट्रीज़ का व्यू है। इंडिया का जो ऑफिशियल स्टैंड है, इंडिया का मानना है कि जो भी निगोशिएशंस है वो बायलैटरली ही किए जाएंगे। India has in the past rejected all offer of third party mediation, चाहे वो कश्मीर का मामला हो जो पाकिस्तान के साथ है, चाहे वो चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट का मामला हो, इंडिया का ऑफिशियल स्टैंड है कि थर्ड पार्टी मीडिएशन पॉसिबल नहीं है और इसमें इंडिया और दूसरी जो कंट्री है वो आपस में निगोशिएटेड तरीके से निगोशिएशंस कर सकती है। तो दोनों पार्टी इंडिया और चाइना के द्वारा जो इनकी बात है वो बहुत ज़्यादा सीरियसली नहीं ली जा रही है, ऐसा ऑफिशियल स्टैंड माना जा रहा है। यहाँ पर इंडिया और चाइना का डिस्प्यूट बाउंड्री लाइन पे है। ये बाउंड्री लाइन तीन भागों में डिवाइड की गई है, वेस्टर्न सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर और ईस्टर्न सेक्टर। ईस्टर्न सेक्टर में मैकमोहन लाइन है, मैकमोहन लाइन वेस्टर्न सेक्टर में एलएसी है। तो ईस्टर्न सेक्टर में जो इंडिया और चाइना की बाउंड्री बनाती है उसे मैकमोहन मैकमोहन लाइन बोला जाता है। वेस्टर्न सेक्टर में जो इंडिया और चाइना की बाउंड्री बनाती है उसे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल बोला जाता है। इसके अलावा सेंट्रल सेक्टर में दो स्टेट चाइना की बाउंड्री से टच करते हैं, दो इंडियन स्टेट हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। तो ईस्टर्न सेक्टर में अरुणाचल प्रदेश का एरिया है जो थोड़ा सा डिस्प्यूटेड एरिया है यहाँ पर, हालांकि ये कंप्लीट एरिया इंडिया का है लेकिन चाइना उसे अपना सदर्न लद्दाख का पार्ट मानता है, लेकिन मैकमोहन लाइन के अकॉर्डिंग ये इंडिया के सॉवरेन टेरिटरी में आता है। एलएसी की अगर हम बात करें, वेस्टर्न सेक्टर की बात करें तो वेस्टर्न सेक्टर में अक्साई चीन का एरिया चाइना ने 1962 में ले लिया था, तो वो एरिया और उसके रिलेटेड उसके आसपास के एरिया में काफ़ी डिस्प्यूट बना हुआ है। और यहीं पर वेस्टर्न सेक्टर में ही ये जो पर्टिकुलर लेक है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसका नाम है पेगोंग सो लेक, वो स्थित है। पेगोंग सो लेक के नॉर्थ में 134 किलोमीटर का ये पूरा एरिया है जिसके नॉर्थ में माउंटेन स्थित है और इन माउंटेन्स की जो आकृति है, जो लैंडस्केप है, वो फिंगर्स के टाइप की है। तो करीब आठ फिंगर्स ऐसी बनी हुई हैं और इन फिंगर्स के अकॉर्डिंग ही इंडिया और चाइना की बाउंड्री को डिवाइड किया जाता है। तो अगर हम माने इन फिंगर्स की, तो इंडिया के अकॉर्डिंग एट्थ फिंगर तक इंडिया का एरिया आता है, लेकिन फिजिकली इंडिया फोर्थ फिंगर तक ही कंट्रोल करता है। लैंड पे इंडिया की जो कंट्रोलिंग पावर है वो फोर्थ फिंगर तक है, लेकिन इंडिया का क्लेम जो एरिया है वो एट्थ फिंगर तक। और अगर हम चाइना की बात करते हैं तो चाइना का मानना है कि जो सेकंड फिंगर है यहाँ तक का पूरा एरिया चाइना का है, तो चाइना का क्लेम है सेकंड फिंगर तक। तो ये जो एट्थ और सेकंड फिंगर के बीच का पूरा लेक का एरिया है, ये पूरी कंफ्यूजिंग और ये पूरा डिस्प्यूट का कारण है। इतना पूरा लेक का पार्ट डिस्प्यूटेड एरिया माना जा सकता है। तो इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा फेस ऑफ देखने को मिला है। बार बार चाइना की जो आर्मी की बोट्स हैं वो इस एरिया में और आगे तक आती हैं, जिसका ऑपोजिशन इंडिया के द्वारा किया जाता है। तो इस पर्टिकुलर मैटर को सुलझाए जाने की जरूरत है। तो ये पूरा मुद्दा है इंडिया और चाइना के बीच का अभी के फेस ऑफ को लेकर। अब सेकंड न्यूज़ है, government removes 4500 ceiling on Covid19 test. States अपने आप निगोशिएट कर सकते हैं प्राइवेट और अप्रूव्ड लेबोरेटरी से टू फिक्स प्राइस, ऐसा आईसीएमआर ने रिकमेंड किया है। आईसीएमआर ने सारे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को लिखा है और सजेस्ट किया है कि जो आरटीपीसीआर टेस्ट की अपर लिमिट 4500 डिसाइड की गई थी उसको हटा दिया जाए और सारे स्टेट्स जो अप्रूव्ड और प्राइवेट लेबोरेटरी है उनसे अप्रूव कर सके, उनसे इनके लिए नेगोशिएट कर सके और इससे चीपर टेस्ट लाए जा सके। तो यहाँ पर आईसीएमआर के द्वारा जो कैप है Covid19 के टेस्ट का, उसको हटाने की बात की गई है। यहाँ पर एक ग्राफ दिया गया है। सबसे पहले हम काउंट देख लेते हैं। अभी जो इंडिया में total number of infected person का काउंट है वो पहुँच गया है एक लाख सत्तावन हज़ार, एक लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ छियानवे, यानी कि एक लाख अट्ठावन हज़ार ये काउंट पहुँच गया। ये लगातार बढ़ते जा रहा है और कल के दिन में 24 घंटे में 7000 से ज़्यादा केसेस इंक्रीज हुए, 7148 केसेस इंक्रीज हुए। यहाँ पर जो ग्राफ दिखाया गया है ये नंबर ऑफ टेस्ट और नंबर ऑफ केसेस की एक, का एक पैटर्न दिखाया गया है। जिस तरह से टेस्ट किए जा रहे हैं उसी तरह से जो नंबर ऑफ नए केसेस हैं वो भी देखने को मिले हैं। पिछले दो दिनों में नंबर ऑफ केसेस कम हुए क्योंकि नंबर ऑफ टेस्ट भी कम हुए थे, यानी कि टेस्ट अगर ज़्यादा हो रहे हैं तो नंबर ऑफ केसेस भी ज़्यादा आ रहे हैं, यानी कि टोटल अगर टेस्ट नहीं किए जाएँगे तो कोई केसेस सामने नहीं आएगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि केसेस नहीं हो रहे, तो इसलिए टेस्ट को इंक्रीज करने की ज़रूरत है सो that actual जो नंबर है वो सामने आ, आ सके। तो नंबर ऑफ टेस्ट और नंबर ऑफ केसेस का जो पैटर्न है सिमिलर सा देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हम दूसरी न्यूज़ देखते हैं। सेकंड न्यूज़ है हीट वेव के बारे में। Heat wave continues to scorch city but respite expected soon. उम्मीद की जा रही है कि मानसून या जो थंडरस्टॉर्म है उससे रिलेटेड अगर रेनफॉल होगी तो थोड़ा बहुत रिस्पाइट मिलेगा हीट वेव का। यहाँ पर हीट वेव इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। हीट वेव देख लेते हैं हम। हीट वेव एक period of excessively hot weather को बोलते हैं जिसमें हाई ह्यूमिडिटी की कंडीशन भी देखने को मिलती है। अगर हम इंडिया में बात करें तो इंडिया में नॉर्मली मानसून से पहले का जो टाइम है, जो समर का टाइम है, उसमें हीट वेव देखने को मिलती है और particularly north west part of India में ये कंडीशन देखने को मिलती है। मार्च, अप्रैल, मई और जून ये चार महीने हैं जिनमें हीट वेव की कंडीशन बनती है और कभी-कभी ये जुलाई तक बढ़ जाती है, एक्सटेंड हो जाती है। अगर हम डेफिनेशन देखें हीट वेव की तो heat wave is declared when maximum temperature is at least 40 degree Celsius and departure from normal temperature is 4.5 degree Celsius to 6.5 degree Celsius. तो अगर मिनिमम टेम्परेचर किसी रीजन का 40 डिग्री सेल्सियस होता है तो वहां पर हीट वेव की कंडीशन बनती है और तभी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हीट वेव बोली जा सकती है। या फिर जो नॉर्मल टेम्परेचर किसी एरिया का है उससे साढ़े चार से साढ़े छः डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर ज़्यादा हो तो ऐसे एरिया को हीट वेव के कंडीशन में बोला जाएगा। अगर हम प्लेन एरिया की बात करें तो प्लेन एरिया में नॉर्मली 45 डिग्री का टेम्परेचर हीट वेव में माना जाता है और अगर ये 45 से बढ़कर 47 डिग्री पे पहुंच जाए तो ये एक्सेसिव हीट वेव बोला जाएगा या सीवियर हीट वेव बोला जाएगा। 45 डिग्री तक नॉर्मल हीट वेव और 47 डिग्री तक सीवियर हीट वेव की कंडीशन बनती है। आईएमडी यानी Indian meteorological department heat wave से रिलेटेड एडवाइजरी जारी करता है, वार्निंग जारी करता है और अलग-अलग कलर कोडिंग के अकॉर्डिंग वार्निंग जारी करता है based on heat wave condition. Green warning, yellow warning, orange warning और रेड वार्निंग, इस तरह की कलर कोडिंग आईएमडी के द्वारा जारी की जाती है।
तो ये हमने बात की हीट वेव के बारे में। अब पेज नंबर पाँच पे नेक्स्ट न्यूज़ है governors modifies law on forest right. Maharashtra के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी के द्वारा जो फॉरेस्ट एक्ट है उसके कुछ प्रोविजंस चेंज किए गए। इस कारण से जो फॉरेस्ट के एक्सपर्ट हैं या फॉरेस्ट के एक्टिविस्ट, एक्टिविस्ट हैं उनके द्वारा एक कंसर्न बताया गया है कि ये जो प्रोविज़न में चेंज किया गया है this may lead to further delay in implementation of forest law. Forest law एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कानून है जो फॉरेस्ट में रहने वाले जो कम्युनिटीज़ हैं उनको उनका हक देने का काम करता है। ये जो लॉ है इसको फॉरेस्ट एक्ट भी कहते हैं और इसका जो पूरा नाम है वो है scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest act 2006। 2006 का ये एक्ट है। 2006 में पार्लियामेंट के द्वारा ये पास किया गया था और 2006 में ही इसको इनेक्ट भी किया गया है। ये एक की पीस ऑफ फॉरेस्ट लेजिस्लेशन है। इसको फॉरेस्ट राइट एक्ट भी बोला जाता है, ट्राइबल राइट एक्ट भी बोला जाता है, या फिर ट्राइबल बिल और ट्राइबल लैंड एक्ट भी बोला जाता है। ये फॉरेस्ट में रहने वाले जो कम्युनिटीज़ है, फॉरेस्ट ड्वेलिंग कम्युनिटीज़, उनको हक देता है फॉरेस्ट के लैंड पे और फॉरेस्ट के रिसोर्सेज पे। और एक तरह से कॉलोनियल पीरियड में अंग्रेजों के टाइम में जो फॉरेस्ट ड्वेलिंग कम्युनिटीज़ के राइट को नकारा गया था ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, तो उन इस पर्टिकुलर जो फिनोमेना है उसको भी कंपेंसेट करने की कोशिश करता है। तो ये जो गवर्नर के द्वारा चेंजेस किए गए, मॉडिफिकेशन किया गया, ये गवर्नर को पावर है शेड्यूल फाइव ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग। शेड्यूल फाइव में जितने एरियाज आते हैं उन एरियाज़ में जो एक्ट के इम्प्लीमेंटेशन होने का काम है वो डायरेक्टली नहीं होता, वो गवर्नर के अप्रूवल के बाद ही होता है और गवर्नर को पावर होती है उन एक्ट में अमेंड करने का। तो शेड्यूल फाइव और शेड्यूल सिक्स एरिया ऐसे एरिया हैं वो जो डायरेक्टली किसी भी कानून के अंतर्गत नहीं आते, गवर्नर उन एक्ट को जो इन एरियाज़ में लागू करने हैं उनको चेंज कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है और उसी पावर का यूज़ करके गवर्नर के द्वारा scheduled area of state of Maharashtra के ये जो फॉरेस्ट एक्ट है इसमें चेंजेस किए गए। अब नेक्स्ट न्यूज़ है पेज नंबर एट पे। पेज नंबर एट पे अगली न्यूज़ है panel defers decision on green pass to LG polymer. Ministry of environment के द्वारा एक कमेटी बनाई गई थी एक्सपर्ट्स की, और इस एक्सपर्ट्स कमेटी का काम था कि जो भी environmental clearance LG polymer company जो विशाखापट्टनम में है उसको जो दी गई उसके बारे में इंक्वायर करना था। तो ये जो पर्टिकुलर प्लांट है ये काफ़ी न्यूज़ में था पिछले कुछ हफ्तों में, क्योंकि यहाँ पर एक गैस का लीकेज हुआ जिसके कारण काफ़ी लोगों की जान गई और पाँच सौ से ज़्यादा लोग इंजर्ड हुए। ये जो गैस थी ये स्टायरीन गैस थी जो एक पॉइजनस गैस है और बहुत ज़्यादा टाइम तक अगर किसी इंडिविजुअल का एक्सपोजर हो इस गैस से तो उसकी जान भी जा सकती है। करीब चालीस लोगों की जान गई थी इस एलजी प्लांट में स्टायरीन गैस के लीक होने के कारण। तो उस पर एनजीटी ऑलरेडी सुनवाई कर रहा था, एनजीटी ने काफ़ी बड़ा फाइन भी लगाया था सो that जो कंपेंसेशन है जो विक्टिम्स को उनको दिया जा सके। और एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने एक कमेटी बनाई थी रिलेटेड टू एनवायरनमेंट पॉल्यूशन, और इस कमेटी के अकॉर्डिंग ये जो सेंट्रल एनवायरमेंटल क्लियरेंस है वो एलजी प्लांट के द्वारा नहीं लिया गया था, इस कारण से उसे ऑलरेडी वायलेटर घोषित किया जा चुका था। Company has already been classified as environmental violator. अगर कोई company as a violator announce की जाती है एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा तो उस पर काफ़ी ज़्यादा जो भी कंपेंसेशन और पेनल्टीज होती है वो लगाई जाती है। तो यहाँ पर एनवायरमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा जो कमेटी बनाई गई थी उसने डिफर कर दिया decision to give green pass to LG Poly. Next news है invasive mussel is spreading rapidly in Kerala's backwater. Kerala के बैकवाटर्स जो हैं, जो लगून्स हैं, वहाँ पर एक इन्वेसिव स्पीसीज या हम कहें एलियन स्पीसीज जो बाहर के किसी एरिया से आई है, ऐसे मुसेल्स काफ़ी बड़ी संख्या में फैल रहे हैं। ये जो मुसेल है इसका नाम है चारू मुसेल। चारू मुसेल जो नेटिव हैं साउथ अमेरिका और सेंट्रल अमेरिकन कोस्ट के, is spreading quickly in the backwater of Kerala. और इसके कारण जो नेटिव स्पीसीज है केरला रीजन की और नेटिव मुसेल की स्पीसीज है, मुसेल क्या होते हैं? मुसेल होते हैं मोलस्कस, जैसे कि घींगा वगैरह हो गए। ये नॉर्मली जो नेटिव जो इनकी स्पीसीज है और जो केरला के कोस्ट में मिलती है वो ख़त्म होती जा रही है। और जो इन्वेजिव या एलियन स्पीसीज जो सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका से आए हैं उनकी तादाद बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। Mussel is the common name used for member of several families of molluscs जो सॉल्ट वाटर में भी मिलते हैं और फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं। मोलस्कस एक तरह का इन्वर्टिब्रेट एनिमल है, इनमें थोड़ा सा खोल होता है सेल का और बाकी जो सॉफ्ट पार्ट होता है, तो घींगा भी बोलते हैं आम बोलचाल में इनको। तो ये नॉर्मली काफ़ी ज़्यादा संख्या में केरला कोस्ट में जो नेटिव होते थे वो ख़त्म होते जा रहे हैं। तो यहाँ पर इस न्यूज़ में ये बताया गया है rapid spread of Charo mussel. Charo mussel जो इन्वेजिव या एलियन स्पीसीज है इसका नाम है और इसका साइंटिफिक नाम है माइटेला स्टिगाटा। माइटेला स्टिगाटा इसका साइंटिफिक नाम है। ये एक एलियन स्पीसीज है जो अमेरिकन कोस्ट से इंडिया में केरला में काफ़ी तेज़ी से फैल रही है। और इसका कारण माना जा रहा है कि जो साइक्लोन ओखी 2017 में केरला के कोस्ट पे आया था वो एक बड़ी संख्या में इन एलियन स्पीसीज को केरला में ले आया, जिसके कारण केरला, केरला में इनकी संख्या अब बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। साइक्लोन ओखी 2017 में आया था केरला के कोस्ट में और इसके कारण ही ये जो एलियन स्पीसीज है चारों मुसेल ये केरला में पहुंचे हैं। और केरला के काफ़ी सारे बैकवाटर में ये पाए गए, जैसे कि अष्टामुडी लेक एक बैकवाटर है, एक लगून है केरला का जो काफ़ी फेमस है। इसके अलावा भी कुछ नाम यहाँ पर दिए गए हैं जहाँ पर चारों मुसेल इन्वेसिव स्पीसीज बहुत तेज़ी से बढ़ी है। ये नाम है काडिनमकुलम, पारावूर, एडवा, नडायार, अष्टामुडी, कयामकुलाम, वेम्बनाड लेक, चेटुरा, चेटुटा, पोनावी एस्चुरी एंड बैकवाटर। इनमें से सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो अष्टामुडी लेक है, जो एक रामसर साइट भी है, कोल्लम डिस्ट्रिक्ट केरला में स्थित है और सबसे ज़्यादा हिट हुई है, यानी वर्स्ट हिट है अष्टामुडी लेक। ये एक रामसर साइट है।
It has replaced Asian green mussel. Asian green mussel जो नेटिव मुसेल हैं, जो केरला कोस्ट में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, ये ख़त्म होते जा रहे हैं। इनको रिप्लेस करके ये एलियन स्पीसीज बहुत तेज़ी से फैल रही है। एशियन ग्रीन मुसेल का जो साइंटिफिक नेम है वो है Perna viridis, Perna viridis, viridis and edible oyster भी यहाँ पर पाए जाते हैं, जिन्हें मोरिंगा बोला जाता है, एडिबल ऑयस्टर। तो ये जो घींगा है, जो ऑयस्टर है, ये काफ़ी चीज़ें खाई जाती हैं और ये, ये जो एलियन स्पीसीज़ है इसके द्वारा इन एडिबल ऑयस्टर को भी रिप्लेस किया जा रहा है। इस एक्सटर्नली अगर हम देखें चारों मुसेल को तो वो ग्रीन मुसेल या ब्राउन मुसेल जो नेटिव मुसेल है उसी की तरह दिखता है, लेकिन साइज़ में बहुत छोटा होता है और इसके कलर भी वेरी करते रहते हैं, black to brown to purple to dark green. तो ये कलर भी काफ़ी वेरी करते रहते हैं। ये फोटो में दिखाए गए हैं, ये छोटे-छोटे जो हैं यहाँ पर ये मुसेल, चारों मुसेल हैं जो एक एलियन स्पीसीज़ है। इनकी जो ब्रीडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से होती है और ये एक पेस्ट माने जा सकते हैं। जैसे कि अभी हमने पढ़ा था जो ग्रास हॉपर है, लोकस्ट है, वो बहुत तेज़ी से आए और राजस्थान में बड़े लेवल पे जो फसलों को नुकसान किया। उसी तरह चारों मुसेल को पेस्ट माना जा सकता है। ये अगर बड़ी संख्या में आएंगे तो जो नेटिव स्पीसीज़ हैं उनको ख़त्म कर सकती हैं। इसी कारण से ये एक चिंता का कारण है। Though this small mussel is edible, the overall economic and impact on biodiversity is much bigger. हालांकि ये जो मसल, ये मस्कस हैं, इनको खाया तो जाता है, लेकिन इनके कारण जो लो, जो बायोडाइवर्सिटी है वो बहुत बड़े लेवल पर ख़त्म हो सकती है। जो लोकल ऑयस्टर हैं, जो लोकल मस्कस हैं, वो ख़त्म हो सकते हैं। तो अकेले यही ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इसी कारण से बायोडाइवर्सिटी के लिए खतरा पैदा कर रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि ये एक इन्वेसिव स्पीसीज़ है जिसका नाम है चारो मुसेल। ये नेटिव स्पीसीज़ को रिप्लेस कर रही है। नेटिव स्पीसीज़ है एशियन ग्रीन मुसेल, और जो केरला के बैकवाटर्स हैं उनमें काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अष्टमुडी लेक। नेक्स्ट न्यूज़ है India should pull out forces from Kalapani. तो नेपाल के फॉरेन मिनिस्टर के द्वारा बोला जा रहा है कि इंडिया के द्वारा नेपाल की जो बाउंड्री है कालापानी की, वहाँ से अपनी फोर्सेस को हटा देना चाहिए। कालापानी का डिस्प्यूट हमने काफ़ी पहले भी पढ़ा है। तो इसका जो बेस है, जो ओरिजिन है, वो सगौली ट्रीटी है 1816 की। 1816 के समय लॉर्ड हेस्टिंग के टाइम में ये जो ट्रीटी है ये ब्रिटिश इंडियन गवर्नमेंट और नेपाल किंगडम के बीच साइन की गई थी। इस ट्रीटी में कहा गया था कि जो कालापानी रिवर है वो इंडिया और चाइ-, इंडिया और नेपाल के बीच की बाउंड्री होगी। अब ये जो रिवर है इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसके ओरिजिन और ट्रिब्यूटरीज अलग-अलग हैं और नेपाल और इंडिया के द्वारा इस रिवर की ट्रिब्यूटरीज अलग-अलग समझी जाती हैं। अगर हम ये कालापानी रीजन मांगे तो ये दो इसके मेन ओरिजिन अभी के टाइम में हैं। एक जो रिवर है वो इस तरह से आती है और दूसरी रिवर इस तरह से पास करके एक सिंगल रिवर बनाती है। तो नेपाल का मानना है कि जो एक्चुअल रिवर है वो ये वाली रिवर है और इस कारण से नेपाल बोलता है कि इस एक्चुअल रिवर के ईस्टर्न साइड का सारा एरिया उसका है। इंडिया का मानना है कि जो एक्चुअल रिवर है वो ये वाली है, ये वाली रिवर, और उसके वेस्टर्न का सारा एरिया इंडिया का है और इसी कारण से ये डिस्प्यूट बना हुआ है। अब नेक्स्ट न्यूज़ है पेज नंबर 11 पे, locust threat is bigger this year. Locust जो थ्रेट है वो इस बार बहुत बड़े लेवल पे सामने आ रही है। Threat of locust which has invaded vast swath of land in Rajasthan and nearby Madhya Pradesh, ये इस साल बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। लोकस्ट क्या होता है? लोकस्ट एक स्पीसीज है ग्रास हॉपर की जो बड़े ग्रुप में आती हैं और बड़े ग्रुप होने के कारण जो बड़े-बड़े खेत हैं, जो एकर्स में खेत रहते हैं, उनको बहुत ही जल्दी डैमेज कर देती हैं। आ, ये जो ट्रॉपिकल ग्रास हॉपर बोला जाता है इनको, और ये, ए, पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस को क्रॉस करके इंडिया में एंटर हुई। तो अगर हम राजस्थान का ये एरिया कंसीडर करें, ये राजस्थान का एरिया मांगे तो ये जो सिंध प्रोविंस है पाकिस्तान का, यहाँ से ग्रास हॉपर बड़े तादाद में क्रॉस करते हुए इंडिया के थार डेजर्ट में घुसे। उसके बाद राजस्थान के जयपुर तक पहुंचे, जो कल भी हमने देखा था जयपुर में भी एक बड़े लेवल पर हाई इंटेंसिटी का इंसेक्टिसाइड के स्प्रे के बाद लोकस्ट को मारा गया। उसके बाद ये एमपी में भी एंटर कर रहे हैं। तो इस बार, इस साल, ये जो थ्रेट है ये बहुत बड़े लेवल पर देखी जा रही है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर है कि locust warning organisation headquarter in Jodhpur, locust warning का एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक सेंटर है जो कि जोधपुर में स्थित है। ये ऑब्जेक्टिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट है। लोकस्ट वार्निंग सेंटर है, लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन है जोधपुर में। और इस बार जो लोकस्ट आ रहे हैं उनमें इमेच्योर लोकस्ट ज़्यादा है। इमेच्योर मतलब कि these are, these locust are not fully grown, और फुल्ली ग्रोन ना होने के कारण आ, ये जो लोकस्ट है इनकी लाइफ स्पैन बहुत ज़्यादा हो सकती है। Immature locust which are not fully grown have the capacity to cause more harm as they have longer life span. Fully grown नहीं है तो उनको ग्रोन अप होने में टाइम लगेगा और उसके बाद भी उनका एक लाइफ स्पैन होता है। तो इमेच्योर लोकस्ट के पास एक लंबा लाइफ स्पैन होता है और जितना लंबा लाइफ स्पैन इन लोकस्ट का होगा उतने ही ज़्यादा डैमेज ये क्रॉप्स के फील्ड को कर सकते हैं। इनका जो ब्रीडिंग ग्राउंड है वो बलूचिस्तान माना जा रहा है। बलूचिस्तान जो पाकिस्तान का एरिया है वहाँ पर इनकी ब्रीडिंग होती है और 10 से 12 दिन के जो लोकस्ट हैं वो मूव करना स्टार्ट कर देते हैं और इनकी जो मूवमेंट है वो ईस्टवर्ड डायरेक्शन में पाकिस्तान को क्रॉस करते हुए इंडिया में ये आते हुए दिखे हैं। थार डेजर्ट में एक बड़े आ, आ, संख्या में ये फूड के सर्च के लिए मूव करते हैं, तो फूड के लिए ये बड़े लेवल पे सर्च करते हैं। इनका जो ओरिजिन है नॉर्मली ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट माना जाता है। अफ्रीका में मेनली सूडान और एरिट्रिया जो रेड सी के कोस्ट पर स्थित हैं वहाँ से इनका जो मूवमेंट है वो स्टार्ट हुआ है। तो अफ्रीका का जो कोस्ट है यहाँ पर हम देखेंगे हॉर्न ऑफ अफ्रीका, ये है रेड सी, ये आपका अरेबियन पेनिनसुला, और अरेबियन पेनिनसुला में गल्फ ऑफ पर्सिया होते हुए यहाँ पर पाकिस्तान और इंडिया अगर हम देखें तो इस एरिया में लोकस्ट का जो ओरिजिन है वो होता है। सूडान और एरिट्रिया मेन कंट्री हैं जहाँ पर लोकस्ट का ओरिजिन हुआ है। ये है रेड सी कोस्ट। यहाँ से लोकस्ट मूव करते हुए Saudi Arabia, Yemen, Oman move करते हुए पाकिस्तान के सिंध एरिया से मूव करते हुए राजस्थान में एंटर हुए हैं। तो ये रूट है लोकस्ट का, जो अरेबियन कॉन्टिनेंट से इंडियन कॉन्टिनेंट और अब मध्य प्रदेश तक पहुँच गए हैं। इनकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होने के कारण पाकिस्तान में भी इनको कंट्रोल करने की कोशिश की गई थी, लेकिन क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होने के कारण पूरी तरीके से पाकिस्तान इनको कंट्रोल करने में नाकाम सिद्ध हुआ और उसके कारण से इंडिया में बड़े लेवल पे पहुँच गए हैं। You United nation के फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने भी ऐसे ही अटैक्स की इस बार जो फ्रिक्वेंसी है वो बहुत ज़्यादा बताई है। एफ ओ एफ ए ओ के अकॉर्डिंग जो लोकस्ट का अटैक है वो इस ईयर में इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर पे बहुत ज़्यादा होगा। नेक्स्ट न्यूज़ है वर्ल्ड पेज पे। वर्ल्ड पेज पे Hong Kong body will play an advisory role. Hong Kong की जब भी बात आती है तो ये बहुत ही क्लियर होना चाहिए दिमाग में कि हांगकांग चाइना के अंडर में है और चाइना के साथ इसका जो कंट्रोल है वो चाइना देखता है under one country two rule system. तो one country two rule system में हांगकांग जो एक अभी चाइना के द्वारा एडमिनिस्टर किया जा रहा है, लेकिन ये एक कॉलोनी रहा है ब्रिटेन की, ब्रिटेन की कॉलोनी रहा है। उन्नीस सौ सत्तानवे में इसको ब्रिटेन ने चाइना को हैंडओवर किया था बेस्ड ऑन सम क्राइटेरिया। और वो क्राइटेरिया क्या थे? वो क्राइटेरिया थे कि एक minimum level of freedom Hong Kong को दी जाएगी। तो इसीलिए हांगकांग को लेजिस्लेचर पॉइंट ऑफ व्यू से, जुडिशियल पॉइंट ऑफ व्यू से और एग्जीक्यूटिव पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ फ्रीडम दी गई। तो one country two system arrangement के अंतर्गत इसको उन्नीस सौ सत्तानवे में हैंडओवर किया गया था। हांगकांग का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। इसके अकॉर्डिंग जो लोकल पुलिस है उसमें लोकल लोग ही रहेंगे और इसी पुलिस के द्वारा लॉ इन्फोर्स किया जाएगा। इसमें बाहर की पुलिस के लोग बहुत ही रेयर माने जाते हैं। यहाँ पर बाहर की पुलिस से मतलब है मेनलैंड चाइना की पुलिस। तो अगर ये जो नया लॉ चाइना के द्वारा प्रपोज किया गया है अपनी पार्लियामेंट में वो पास हो जाता है तो हांगकांग की लोकल पुलिस में मेनलैंड चाइना की पुलिस एक बड़ी मेजोरिटी में हो सकती है, जिसके कारण हांगकांग में इसका प्रोटेस्ट किया जा रहा है। हांगकांग की जो टोटल फ्रीडम और ऑटोनॉमी है वो खतरे में मानी जा रही है हांगकांग के डेमोक्रेटिक जो प्रोटेस्टर है उनके द्वारा। नेक्स्ट न्यूज़ है France to stop use of H C Q for Covid nineteen treatment. Hydroxy chloroquine जो एक वैक्सीन मानी जा रही है, ये एक तरह से वैक्सीन नहीं है लेकिन फिर भी वैक्सीन की तरह यूज़ किया जा रहा है इसका Covid19 के पेशेंट्स पे। तो इनका जो यूज़ है वो फ्रांस के द्वारा स्टॉप किया जाने वाला है। फ्रांस अब इनके कुछ निगेटिव इम्पैक्ट को देख के इनका यूज़ रोकने वाला है। ये जो वैक्सीन है ये एंटी मलेरिया ड्रग है, hydroxy chloroquine anti malarial drug है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे।
नेक्स्ट न्यूज़ है South African HIV researchers wins top French award. South Africa की एक रिसर्चर हैं जो एचआईवी फील्ड में रिसर्च करती हैं, जिनका नाम है क्वारेसा अब्दुल करीम। इनको फ्रांस का टॉप मोस्ट अवार्ड दिया गया है और ये अवार्ड इसका नाम है क्रिस्टोफे मोरेक्स प्राइज। फ्रांस का क्रिस्टोफे मोरेक्स प्राइज अफ्रीका की एक एचआईवी रिसर्चर को दिया गया है, क्वारेसा अब्दुल करीम, और इन्होंने एचआईवी फील्ड में जो डेवलपमेंट किए हैं, जो खोज की है, उसके लिए इनको ये प्राइज़ दिया गया है। ये जो रिसर्च है इनकी, ये रिगार्डिंग है कि वुमेन में एचआईवी के स्प्रेड को किस तरह से रोका जा सकता है। इनके द्वारा रिसर्च की गई कि एक टॉपिकल जेल है which could stop many women catching the virus, और इसी कारण से ये फ्रांस का टॉप साइंस अवार्ड इनको प्रदान किया गया है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये अफ्रीका की हैं और इनका नाम है क्वारेसा अब्दुल करीम, एचआईवी रिसर्चर्स हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है loan to MSME may get risk free tag. Government ने जो अपना stimulus package Covid19 relief package declare किया था, उसमें करीब 3 लाख करोड़ का जो लोन है वो एमएससी, एमएसएमई सेक्टर को डेडिकेटेड रूप से देने की बात की गई थी। इसके बाद फाइनेंस मिनिस्ट्री ने सेंट्रल गवर्नमेंट यानी आरबीआई को रिक्वेस्ट किया है कि एमएसएमई को जो अब आगे से लोन दिए जा रहे हैं वो रिस्क फ्री होने चाहिए, रिस्क, रिस्क फ्री टैग के साथ होने चाहिए। तो इसीलिए ऐसा माना जा रहा है कि RBI is likely to allow bank to assign zero risk weight for loans that will be extended to micro, medium and small enterprises. अब यहाँ पर आरबीआई ऐसा क्यों करेगा या सरकार के द्वारा ये रिकमेंडेशन क्यों दी गई? Because सरकार चाहती है कि एमएसएमई सेक्टर में जो ग्रोथ है वो बढ़े और अभी लॉकडाउन के कारण जो पूरी इकोनॉमी में कंडीशन बहुत ही ज़्यादा वीक बनी हुई है, उस कंडीशन को एमएसएमई सेक्टर में अगर ग्रोथ बढ़ाई जाए तो वो कंडीशन बहुत तेज़ी से इंप्रूव कर सकती है। Because India में सबसे ज़्यादा जो वर्कर्स हैं, जो एम्प्लॉयज़ हैं, वो एमएसएमई सेक्टर में ही हैं। तो एमएसएमई सेक्टर को अगर लोन मिलेगा और वो लोन वर्किंग कैपिटल में चेंज होगा, वर्किंग कैपिटल जितनी बढ़ेगी तो एमएसएमई सेक्टर का रिवाइवल तेज़ी से हो सकता है। तो यहाँ गवर्नमेंट की तरफ से एक तरह से गारंटी दी जा रही है under national credit guarantee trustee company limited, और ये गारंटी एक क्रेडिट लाइन के बेसिस पे दी जाएगी। इसी कारण से जो लोन है वो रिस्क फ्री माने जाएंगे बैंकों के द्वारा। तो बैंक को अगर ये गवर्नमेंट गारंटी देती है इन लोन्स के बारे में तो बैंक भी रिस्क फ्री हो सकते हैं और ये इनके एनपीए में चेंज होने की पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होगी, क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से गारंटी है। तो गवर्नमेंट ने जो गारंटी दी है वो एक क्रेडिट लाइन के बेसिस पर गारंटी दी है, जिसे बोला गया है guaranteed emergency credit line facility under national credit guarantee trustee company limited. तो गवर्नमेंट गारंटी दे दी है तो बैंक भी इनको रिस्क फ्री मान सकते हैं। नॉर्मली जो रिस्क रखा जाता है एमएसएमई और इससे रिलेटेड लोन्स के लिए वो 20% रिस्क रखा जाता है, जो अब ज़ीरो किया जा सकता है बैंकों के द्वारा।
जो भी टेन्योर रहेगा इन एमएसएमई लोन्स का वो चार साल का रहेगा with a moratorium period of one year on the principal amount. तो प्रिंसिपल अमाउंट पे एक साल का मोरेटोरियम होगा और नॉर्मली इसका टाइम पीरियड चार साल रहेगा और ये गवर्नमेंट की गारंटी से दिया जाएगा। और इसका इंटरेस्ट रेट भी दिया गया है 9.25 बैंकों के केस में और एनबीएफसी के केस में 14%। तो ये गारंटी गवर्नमेंट दे रही है, इसलिए रिस्क फ्री टैग दिया जा सकता है इन लोन्स को। नेक्स्ट न्यूज़ है Google faces anti trust case in India. Google के द्वारा अपनी मार्केट में डोमिनेंट पोजीशन का यूज़ अपने फ़ायदे के लिए यूज़ किया जा रहा है और गलत तरीके से यूज़ किया जा रहा है। इससे रिलेटेड, अ, कुछ एलिगेशन लगी हैं गूगल पे, जिसको देख रहा है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया। तो ये जो एलिगेशन है इसमें गूगल अपनी मार्केट पोजीशन का यूज़ अनफेयर तरीके से अपने गूगल ऐप को प्रमोट करने के लिए कर रहा है, ये एलिगेशन है और इसको सुपरवाइज किया जा रहा है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। इस एलिगेशन के अकॉर्डिंग गूगल प्ले स्टोर पे अपने गूगल पे ऐप को बहुत तेज़ी से प्रमोट कर रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट कर रहा है, और उसके कंपटीटर में जो ऐप हैं, जो पेमेंट ऐप है, उनको उतना प्रमोट नहीं किया जा रहा। तो गूगल की एक तो मार्केट में काफ़ी डोमिनेंट पोजीशन है, जिसका यूज़ वो अपने ऐप को दूसरे कंपटीटर के ऐप से ज़्यादा प्रमोट करने के लिए गलत तरीके से यूज़ कर रहा है। अब ये फर्स्ट टाइम नहीं है कि गूगल पे ये ऐसे, आ, बायसनेस के जो केस हैं, अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस के केस हैं, वो फाइल हुए हैं। ये third, major anti trust challenge माना जा सकता है जो इंडिया में हुआ है। सीसीआई यानी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने ऑलरेडी गूगल को 21 मिलियन का फाइन लगाया था फॉर सर्च बायस। तो ऐसा मानना था कि गूगल में जो चीज़ें सर्च की जाती हैं वो गूगल से रिलेटेड जो प्रोडक्ट है उन्हीं को प्रमोट करने के लिए उनके रिजल्ट आते हैं, और इसी कारण से सर्च बायस के बेसिस पे 21 मिलियन का, अ, जो पेनल्टी है वो ऑलरेडी लगाई जा चुकी है गूगल पे। लास्ट ईयर 2019 में भी सीसीआई ने गूगल पे प्रोब किया था for misusing its dominant position to reduce ability of smartphone manufacturer, और ये तीसरा केस माना जा सकता है। इसमें जो गूगल के कॉम्पिटिटर हैं वो है पेटीएम और PhonePe. Paytm is backed by SoftBank और PhonePe is owned by Walmart. तो गूगल के जो कॉम्पिटिटर हैं उनसे, अ, ज़्यादा तेज़ी से गूगल अपने प्लेटफॉर्म को बढ़ाने का यूज़ कर रहा है। तो गूगल के जो कॉम्पिटिटर हैं वो मेन है Paytm and PhonePe, Paytm and PhonePe. तो ये थे आज के न्यूज़ आर्टिकल्स। आई होप कि आपको पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। Thanks for watching.